हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीलम, स्वागत करती हूं आपका अपने किचन में एक नए वीडियो के साथ में। तो आज हम बनाएंगे काफ़ी पौष्टिक सब्जी, लौकी और चने दाल की सब्जी। ये हम झटपट से कढ़ाई में बनाएंगे, कुकर का बिल्कुल भी हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। और यहाँ पे हमें बहुत ही कम मसाले का इस्तेमाल, क्योंकि बहुत से लोगों को मसाला कम पसंद आता है, तो उसी को ध्यान में रखते हुए हम बहुत ही कम मसाले के साथ लौकी और चना दाल की सब्ज़ी बनाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। कढ़ाई यहाँ पे गर्म हो चुकी है, अभी हम इसमें सरसों तेल डालेंगे। तेल गर्म हो चुका है, अभी हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच के मुताबिक गोटा जीरा, फिर एक तेज पत्ता डालेंगे। यहाँ पे मैंने एक प्याज को स्लाइसेस में काट लिया और तीन हरी मिर्च का इस्तेमाल किया। तो जीरा चटक चुका है, इसमें अभी हम प्याज और हरी मिर्च डाल देंगे। प्याज को हमें यहाँ पे सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लेना है। प्याज यहाँ पे काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट होने लगा है। प्याज यहाँ पे सॉफ्ट हो चुका है, तो अभी हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच के मुताबिक अदरक लहसुन का पेस्ट। फिर हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे सब्जी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। साथ ही में हम डाल देंगे मसाले में दो चम्मच के मुताबिक पानी। अभी हम गैस का फ्लेम मीडियम रख के मसाले को अच्छे से पकाएंगे। मसाले को थोड़ी देर पकाने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक कटे हुए टमाटर। फिर हम टमाटर के साथ में मसाले को थोड़ी देर पकाएंगे। टमाटर को थोड़ी देर पकाने के बाद हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद टमाटर जो है मसाले में तुरंत ही सॉफ्ट हो जाएगा और मसाला जो है अच्छे से पक जाएगा। मसाला यहाँ पे काफ़ी अच्छे से पक चुका है, मसाले से तेल भी छूटने लगा है। तो अभी हम यहाँ पे डाल देंगे कटे हुए लौकी। लौकी को हम मसाले में अच्छे से मिला लेंगे। लौकी को यहाँ पे मैंने मसाले में अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अभी हम इसमें डाल देंगे चने का दाल। मैंने लौकी और चने दाल की सब्जी को नाश्ते में बनाया था, तो मैंने दाल को रात में ही भिगो के रख दिया था। आप लोग देख सकते हैं दाल जो है वो आसानी से टूट जा रहा है, सब्जी में डालते ही तुरंत ये पक के तैयार हो जाएगा। चना दाल को हम लौकी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लौकी यहाँ पे गलना स्टार्ट हो चुका है और लौकी से पानी छूटने लगा है।
तो अभी हम यहाँ पे छोटे गिलास से एक गिलास के मुताबिक सब्जी में पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद लौकी को हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। फिर हम लौकी की सब्जी को ढककर 10 से 12 मिनट तक पकने देंगे। 10 से 12 मिनट बाद हम ढक्कन हटाकर सब्जी को चेक कर लेंगे। तो सब्जी यहाँ पर आप लोग देख सकते बन के बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पे सब्जी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद कलछी की सहायता से हम सब्जी को थोड़ा सा यहाँ पे मैश कर लेंगे, जिससे सब्जी है वो अच्छे से मिल जाए। गर्मा गर्म लौकी की सब्जी बन के तैयार है। तो इस पर हम अभी डाल देंगे थोड़े से कटे हुए धनिया पत्ता। धनिया पत्ता को हम सब्जी में अच्छे से मिक्स कर देंगे। गर्मा गर्म लौकी और चने दाल की सब्जी बन के तैयार हो चुकी है। आप लोगों ने देखा झटपट से मैंने कढ़ाई में इसे बना दिया। मैंने किसी दूसरे बर्तन कुकर का इस्तेमाल नहीं किया है। ये बहुत ही आसानी से बन जाती है और लौकी जो है वो कितना हेल्दी है हमारे शरीर के लिए सभी जानते हैं। तो आप इसे सुबह के नाश्ते में रोटी के साथ में इंजॉय कर सकते हैं। चना दाल और लौकी की सब्ज़ी को मैंने यहाँ पे सर्व कर दिया। ये बहुत ही कम मेहनत के साथ में बन के तैयार हो जाती है और खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगता है। आप लोग देख सकते हैं सब्ज़ी का कलर, सब्ज़ी कितनी अच्छी बन के तैयार हो चुकी है। तो अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।